हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं आज के हमारे इस प्रेस वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा HDFC defence fund direct growth, जो कि अभी हाल में ही लॉन्च हुआ है। तो उसका कंप्लीट हम लोग नॉलेज देखेंगे। HDFC defence mutual fund के अंदर कौन कौन सा स्टॉक लिस्टेड है उसका हम लोग देखेंगे एनएबी, उसका हम लोग देखेंगे रिटर्न, उसके बाद देखेंगे ये कितने स्टार रेटिंग mutual fund है, इसका फंड साइज क्या है, सब चीज़ ए टू जेड हम लोग HDFC defence fund direct plan growth के अंदर देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग एक महीने का रिटर्न देखते हैं। तो एक महीने में जो रिटर्न दिया वो सात पॉइंट वन तीन परसेंट का रिटर्न है आपका एक महीने के अंदर। यदि ऑल टाइम देखा जाए तो ऑल टाइम जो रिटर्न है वो इकतीस पॉइंट एक सात परसेंट का एनुअल रिटर्न है। अब हम लोग जरा इसकी ग्राफ को देखते हैं। तो ये जो लॉन्च हुआ था ये लॉन्च हुआ है उन्नीस मई दो हज़ार तेईस को, हालांकि भी छः महीने ही इनका हुआ है। रेटिंग की बात कर लेते हैं तो इसको किसी प्रकार का भी रेटिंग नहीं मिला हुआ है। इसके एनएवी की बात कर लेते हैं तो आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस है तेरह रुपया बारह पैसा। मिनिमम एसआईपी अमाउंट की बात कर सकते हैं तो आप इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट वन हंड्रेड लगा सकते हैं और इसका जो फंड साइज है वो है तेरह सौ पैंसठ करोड़ का। अब हम लोग रिटर्न कैलकुलेटर देखते हैं। रिटर्न कैलकुलेटर में देखेंगे यदि आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर पाँच हज़ार रुपया महीना, अभी ज़्यादा ग्राफ अवेलेबल नहीं है क्योंकि कंपनी ने हाल में ही इस म्यूचुअल फंड को लॉन्च किया है। तो तीन महीने का डाटा देखेंगे तो तीन महीने में जो आपका पैसा जमा होगा वो जमा होगा पंद्रह हज़ार रुपया, आपको मिलेगा पंद्रह हज़ार चार सौ बावन रुपया, यानी कि तीन परसेंट का रिटर्न आपको तीन महीने के अंदर देखने को मिलेगा। अब इसके अंदर होल्डिंग की बात कर लेते हैं तो इसके अंदर जो टोटल स्टॉक लिस्टेड है वो ट्वेंटी स्टॉक लिस्टेड है, जिसमें से टॉप टेन पर यदि हम लोग बात कर लेते हैं तो टॉप टेन होल्डिंग में पहला नाम आता है Bharat electronics limited, Hindustan aeronautic limited, solar industrial India limited, MTR technology limited, Astra microwave products limited, BEML limited, Cyient DLM limited, Bharat dynamic limited, premium explosive limited, TD power system limited. तो ये टोटल टॉप टेन स्टॉक इसके अंदर लिस्टेड है। ऐसे इस म्यूचुअल फंड के अंदर जो टोटल स्टॉक लिस्टेड है वो ट्वेंटी स्टॉक लिस्टेड है। अब इसके आसपास यदि हम लोग सिमिलर फंड्स देखें तो कौन कौन से इसके आसपास सिमिलर फंड है, वो है quant infrastructure fund direct growth, Kotak infrastructure and economic reform fund direct growth, Canara Robeco infrastructure direct growth, SBI combustion opportunity fund direct growth, Sundaram financial service opportunity fund direct growth. तो इसके आसपास इतने सारे इसके सिमिलर फंड्स हैं। अब हम लोग इसकी एक्सपेंसिव रेशियो, एग्जिट लोड और टैक्स की बात कर लेते हैं। तो इनका जो एक्सपेंसिव रेशियो है वो है जीरो पॉइंट एट सिक्स परसेंट का। एग्जिट लोड की बात कर लेते हैं, यदि आप अपना इन्वेस्ट किया हुआ पैसा एक साल के अंदर ही रिडीम कर लेते हैं तो एक परसेंट का एग्जिट लोड पड़ेगा। स्टम्प ड्यूटी की बात कर लेते हैं तो स्टम्प ड्यूटी जो है zero point zero zero five percent है। अब हम लोग इसकी फंड मैनेजमेंट की बात कर लेते हैं, कौन इस फंड को मैनेजमेंट कर रहे हैं, वो है अभिषेक पोद्दार और ध्रुव मुंचल। तो दो जो है फंड मैनेजर इसको मैनेज कर रहे हैं इस फंड को। तो आज इस वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ डिस्कस किया HDFC defence fund direct growth के बारे में। फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट पे इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।